चलिए काफे दिनों से एक सरवड़ का प्राब्लम था इलर्णिंग में इंडरसेंस की सब्जेक्ट जुड़ा हुआ है जो टर्म वर्थ में आ रहा होता है इस बीटी के सलेवबस में नए सेसन इनसे 20 में 2020 से जो आगे सेसन है या चाहे वो 2021 हो या चाहे 2020 के फर्स्स समेश्टर की लोग उनमें क्या हुआ है एक MOOCS नाम का एक term work जुड़ा है, MOOCS क्या होता है, इसमें courses होते हैं, धेर सारे courses को online कराया जाता है, उनको पढ़ाया जाता है, अलग-अलग video के माध्यम से, अलग-अलग PDF के माध्यम से, अलग-अलग platform के माध्यम से, ठीक है, तो उस चीज को पढ़ने के लिए या उस course में जाने के लिए आपको register होना पड़ता है, अलग-अलग website पे, ठीक है, अगर हम एक simple सा कुसी, एक example वाले website को ले, तो हम अगर यहां पार paste करने की कोशिस करें, तो यह हमारा एक website है, that मैं login करने की कोशिस कर रहा हूं, थोड़ी देर में login हो जाएगी है, तो हमारा login page open हो गया लेकिन इस तरह का 404 एक error page का दिख रहा होगा आपके पास, लेकिन इससे कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, right side उपर पे, एक login का symbol है, उस पे अगर आप click करोगे, तो login page आएगा, जो already registered हो है, वो login करेंगे, और जो registered नहीं है, वो register पे click करेंगे, जैसे register पे click करोगे, तो धे कुछ और चीज आड़ा होता है, कुछ और चीज इनने सेंस मतलब कि आप से पूछा जाता है, qualification वेगारा, जो छोटे-चोटे जानकारी होते है, किस college में हो, ठीक है ना, वो सारे चीज आप करके, तो वो login, आपका password create हो रहा होता है, फिर आप login page पे आजाते है, मैं already login हूँ तो मैं login करके देख रहा हूँ, तो हम लोग सिंपल login page पे आगए है, हमारा dashboard, my dashboard के नाम से, यह दिख रहा है, activities वेगरा, सारा कुछ दिख रहा होता है, मुक्स आप देख रहा होगे, लेकिन हम इसको अगर हम, dashboard को computer version में देखना चाहें, तो computer version में थोड़ी दिर के बाद, य यह थोड़ा सा अच्छा look दे रहा है, पहले के अपक्छा mobile से, तो यह dashboard है, आप जाके direct go to course पे जाओगे, या my course जिसको आप बोल रहा हो, ठीक है, धेर सारा course है, आपको recommend करता रहेगा, x, y, z, धेर सारा चीज है, धेर सारा, कोई भी एक particular course को आप select करोगे, ठीक है, हम पहला option home, और दूसरा option dashboard, और तीसरा option courses है, हम लोग जाएंगे, या धेर सारा course दिखना सुरू हो जाएगा, जो आपके लाइक है, या जिस पे आप comfort फिल कर रहे हो, तो उस course पे आप click कर दो, जो भी है, धेर सारा है, और बी अलग है, या और course आने वाले है, कुछ course को include कर द introduction to photography है, चलो, इस पे click कर देना है, ठीक है, यहाँ पे आपको एक enroll now पे click करना पड़ेगा, enroll now पे आप click करोगे, तो आपको फिर resume दिख रहा होगा, उस पे, enroll now पे आप अगर click करोगे, जैसे हमने एक basic computer skills पे click कर दिया, ठीक है, तो यह थोड़ी दिर पे खुल के आजाएगा इसा कुछ, ठीक है, जो आपके dashboard पे दिख रहा है, resume now इसलिए आ रहा है, यहाँ पे, क्योंकि हमने इसको एक बार open कर चुका है, हमने इस पे enroll कर दिया, आप अगर click करोगे नए वाले पे, तो यहाँ पे जो ब्लु कलर का resume now पे है, वहाँ पे आपका क्या आएगा, enroll now लिख करके आप इस पे enroll हो जाओगे, आप कोर्स को आगे बढ़ सकोगे, सबसे महत्पून बात यह है कि आप जब भी कोई कोर्स कर रहे हो, कोई भी कोर्स, चाया आप basic computer skills की बात कर रहे हो, या फोटोग्राफी की बात कर रहे हो, जो हमने पहले थोड़ी तरे पहले हमने दिखाय किसी भी कोर्स को आप कर रहे हो, तो most important बात यह हो जाती है, कि आप जो भी आप पर रहे हो किसी भी वीडियो या किसी भी PDF के माध्यम से इस कोर्स के अंतर अंतरगत, तो आपको उस चीज को note-down भी करना है, ठीक है ना, जो की आपका फाइल बनके तयार होता है, आपके college में submit होते हैं, ठीक है ना, और submit होने के बाद आपको grade या points, अलग-अलग college में, अलग-अलग schemes होते हैं, या अलग-अलग university, अलग-अलग schemes देती है, SBT की अगर बात करें, तो वो number दे रहा होता है, points दे रहा होता है, ठीक है ना, तो उस points को आपको अगर gain करना है, तो कुछ चीजों को पे आपको focus करना पड़ेगा, जैसे, एक तो आपका course complete होना पड़ेगा, हैना, जब तक course अगर complete नहीं होगा, तब तक आपका क्या होगा कि आपका certificate issue नहीं होगा, certificate issue नहीं होगा, तो फिर आप क्या होगा, कि अधूरा आपका course, जिसको incomplete भी बहुत सकते हो, right, तो एक तो पहला काम course complete करना, certificate issue हो जाना आपके नाम पे, जिस course पे आप install होगा, और तीसरा और important बात, जो file वेगरा submit होना होता है, colleges में, ठीक है, तो वो आपको लिखा handwritten होता है, तो आपको लिखना पड़ता है, ठीक है ना, practicals files या, जो भी term work files, तो उसको क्या, अब कैसे लिखो गया, जो भी आप course कर रहे हो, जो भी आप video, जो भी आप lecture देख रहे हो, चाहे कितने भी duration का हो, 10 minute, 20 minute, 50 minute, या जो भी जितने duration का हो, जो पढ बनते चले जाती, लास्ट में, जैसे आपका course complete होता है, तो आपका तीन चीज, तो course complete हो गया, certificate issue हो गया, और आपका file भी complete हो गया, और इतना छोटा सा काम, आप आसानी से कर सकते हो, अगर continuously करोगे तो, ठीक है, तो आपका तीनों काम हो जाएगा, आप इस particular pattern को अगर आप स ठीक है, तांक यू